So finally guys Realme UI and Android 10 की official data lease कर दी गई है जैसा कि आप सभी को पता ही है कि बहुत सारे devices ऐसे हैं जिसके अदर अभी तक Realme UI and Android 10 का version अभी तक नहीं मिला है software update अभी तक नहीं आया है जिनका नाम मैं अभी mention काने वाला हूँ Realme 2 Pro, Realme C2, Realme 3i3, Realme 5i5 और 5s दोस्तों इन सारे devices के अभी तक जैसा कि आप सभी को पता ही है कि अभी तक update नहीं आया है Realme UI and Android 10 का तो guys इस वीडियो के अंदर आप लोग आपको बताने वाले हैं कि कब तक आपको ये update मिलने वाला है तो चलिए इस वीडियो को start करते हैं आपको बताते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हम अपने इस channel के उपर Realme के updates और battery saving tips वगारा लेके आते रहते हैं तो ऐसे ही वीडियो से रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करके रख लीजिए और bell का icon को भी click करके रख लीजिए तो जैसा कि आप सभी को पता ही है पहले Realme के जो उनका promise किया था कि Realme XT, Realme X2 Pro and Realme 3 Pro के अंदर ये update दे दिया गया है Realme UI and Android 10 का लेकिन बाकी के जो बचे devices हैं जिनका नाम मैंने starting में ही mention किया उनको अभी तक Realme UI and Android 10 का update अभी तक नहीं मिला है तो उसकी official date confirm कर दी गई है इस वीडियो के अंदर पूरी आपको information देने वाला हूँ तो अगर आपके पास भी Realme 3i 3 Pro, Realme 2 Pro, C2, Realme 3, 3i, 5, 5i, 5s हैं तो इस वीडियो के साथ बने रही है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यह आपको software update कब तक मिलने वाला है तो चलिए दोस्तो यहाँ पे आपको एक official Realme का poster यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ उसके अदर सारी आपको information पता चल जाएगी तो चलिए दोस्तो आगे यहाँ पे हम लोग बात करते हैं इसको आगे बढ़ने से पहले दोस्तो वीडियो के लाइक और शेयर कर देना यहाँ पे आप देख सकते हूँ April के अंदर Realme 3 and 3i के अंदर मिल जाएगा तो गाइस तब तक आप वेट कर सकते हो और जब भी यह अपडेट आजाएगा software अपडेट आपके devices के अंदर तो हम वीडियो आपके लिए बना के दे देंगे तो तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए वीडियो को शेयर कीजिए लाइक कीजिए so thanks for watching guys